नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ कांची बंसल। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। Gujarat की ताबड़तोड़ रैलियों में पीएम मोदी की हुंकार, विपक्ष पर किया तगड़ा वार, बोले ये मुफ्त बिजली हासिल करने का समय नहीं। सेना का अपमान कर बुरी फंसी Richa Chadha, Filmmaker Ashoke Pandit ने दर्ज कराई एफआईआर, बीजेपी ने भी की बयान की निंदा। जेल वीडियो लीक केस में दिल्ली हाईकोर्ट जाएंगे सत्येंद्र जैन, वकील ने Rouse Avenue Court से याचिका वापस ली, वीडियो लीक रोकने की लगाई थी गुहार। शिवसेना का नाम और चिन्ह छीनने पर बौखलाए संजय राउत, चुनाव आयोग पर लगाया बड़ा आरोप, कहा मोदी सरकार का गुलाम है इलेक्शन कमीशन। दिल्ली की Jama Masjid में लड़कियों की एंट्री पर लगा बैन, डीसीडब्ल्यू अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने जारी किया नोटिस, आम आदमी पार्टी ने जताया विरोध। खबरों के सिलसिले में शुरुआत करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के साथ। Gujarat विधानसभा चुनाव के मद्देनजर आज पीएम मोदी ने Gujarat में चार ताबड़तोड़ रैलियां की। एक बार फिर से पीएम मोदी ने बनासकांठा के Palanpur में चुनावी रैली को संबोधित किया। इस दौरान पीएम मोदी ने विपक्षी दलों पर जमकर निशाना साधा और कहा कि ये समय मुफ्त बिजली हासिल करने का नहीं है। डॉक्टर साहब, पीएम मोदी ने मुफ्त बिजली के चक्कर में केजरीवाल को घेर लिया है।
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह, ये ठीक वैसा ही लग रहा है कि सहवाग और तेंदुलकर की जोड़ी है जो ओपनिंग करने के लिए उतरी है और पूरे 50 ओवर खेल के विपक्षियों को किस तरीके से धाराशाही करने वाले हैं, उसका एक एग्जाम्पल Gujarat चुनाव बनने वाला है। जिस हिसाब से अगर कोई लीडर ये कह रहा हो कि भाई फ्री मत लेना, आप ये समझिए कि कॉन्फिडेंस कितना ज्यादा है। आप अगर ये अपील कर रहे हो कि जो तुमको फायदा देने वाले लोग कह रहे हैं उसका विरोध नहीं, फायदा ही मत लेना, ये अपने आप में बताता है कि प्रधानमंत्री मोदी अपने कैंपेन से और भारतीय जनता पार्टी की तैयारी से पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट है कि Gujarat में इस बार वो लोग आसानी से जीत हासिल कर सकते हैं। और इसका एक एग्जाम्पल ये भी समझ में आ रहा है, एक तो राहुल गांधी पिछड़ गए, Gujarat में कांग्रेस पार्टी का कैंपेन कभी उफान पे आया ही नहीं, और जिसने प्रचार प्रसार किया केजरीवाल ने, आज खबर आ रही है कि जो रैलियां होने वाली थीं, जो फिक्स्ड रैलियां थीं, उसकी संख्या केजरीवाल और मनीष सिसोदिया ने घटा दी है। क्यों? क्योंकि लोग उस हिसाब से नहीं पहुंच रहे जिस हिसाब से लोगों को आना था। जबकि आम आदमी पार्टी Gujarat में पानी की तरह पैसे बहा रही है, लोगों को रैली में बुलाने के लिए पैसे बांट रही है। इसके बावजूद आम आदमी पार्टी बैकफुट पर नजर आ रही है। तो कहने का मतलब यह है कि चुनाव में अभी वक्त है, लेकिन अगर सिर्फ कैंपेन का स्तर देखें तो भारतीय जनता पार्टी काफी आगे चल रही है।
जी, यानी कि पीएम मोदी ने राज्य को निखारने की और विपक्ष को हराने की पूरी प्लानिंग एडवांस में ही कर ली है। आगे बढ़ते हैं और नजर डालते हैं अगली बड़ी खबर पर। एक्ट्रेस Richa Chadha मुश्किलों से घिर गई हैं। हाल ही में सेना के कमांडर उपेंद्र द्विवेदी ने एक बयान देते हुए कहा था कि अगर सरकार इजाजत दे तो हम पीओके को वापस लेने के लिए भी तैयार हैं। इसी बयान के बाद Richa Chadha ने ट्वीट में Galwan का जिक्र करते हुए सेना को ताना मारा, जिसके बाद अब Richa Chadha पर केस भी दर्ज हो चुका है। डॉक्टर साहब, Richa Chadha भारत का ही खाती है और भारत के सेना पर ही ताना मारती हैं, एक सॉरी कैसे जस्टिफाई कर सकता है बड़ी गलती को?
देखिए, कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। She is a history sheeter. इस तरह का बयान, इस तरह के विवाद, इस तरह के जो कह सकते हैं कि अफवाह फैलाने का काम Richa Chadha पहले से करती आ रही है। दरअसल ये लोग टुकड़े टुकड़े गैंग के फेसेस हैं। सीए होता है तो पहुंच जाती हैं, सीए का फुल फॉर्म मालूम नहीं होगा लेकिन फिर भी पहुंच जाएंगी। मुसलमानों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, इसको लेकर के ये लोग पता नहीं क्या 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 करते हैं, लेकिन हकीकत क्या है, इन लोगों को प्रधानमंत्री मोदी से घृणा है और उस घृणा में ये लोग सेना को भी नहीं छोड़ते, देश को भी नहीं छोड़ते, और ये लोग कभी-कभी लक्ष्मण रेखा को क्रॉस कर जाते हैं, जो आज Richa Chadha ने किया। Galwan के ऊपर आप ये कह देंगे कि भाई आप, आप होते कौन हैं कि आप Galwan के शहीदों का आप मजाक उड़ा सके, हिंदुस्तान की सेना का आप मजाक उड़ा सके। विवाद बढ़ा, माफी मांग ली, तो माफी मांगी तो उन्होंने कह दिया कि भाई मेरे नाना भी सेना में थे, मेरे मामा भी सेना में थे, पैराट्रूपर थे। भाई आज उनको भी शर्म आ रहा होगा कि परिवार में कैसी लड़की पैदा हो गई। ये एंटी हिंदू एजेंडा चलाने वाली एक्ट्रेस है और इसीलिए Ashoke Pandit ने पुलिस में जाकर के शिकायत की और ये कहा कि इस तरह के जो कमेंट्स हैं, जो शहीदों को, सेना को के ऊपर मजाक, उसके ऊपर भद्दी टिप्पणी करने वाले लोगों के ये जो काम है ये आपराधिक काम है, इसके ऊपर क्रिमिनल चार्जेस लगने चाहिए। अब पुलिस क्या करती है ये आगे पता चलेगा, लेकिन देश की जनता ने Richa Chadha जैसे लोगों को बहुत करारा जवाब कायदे से दिया है।
जी बिल्कुल, यानी कि अपने बयान से एक्ट्रेस ने खुद ब खुद मुश्किलों को न्योता दे दिया है। आगे बढ़ते हैं। दिल्ली की Rouse Avenue Court में दिल्ली के मंत्री सत्येंद्र जैन की ओर से पेश Senior Advocate Rahul Mehra ने उस अर्जी को वापस ले लिया है जिसमें जैन से संबंधित सीसीटीवी की किसी भी क्लिप को प्रसारित करने के लिए मीडिया को निर्देश देने की मांग की गई थी। जैन इसके बजाय उच्च न्यायालय का रुख करेंगे। डॉक्टर साहब, सत्येंद्र जैन क्या इस कदम से आगे बढ़ जाएंगे?
मुझे समझ में नहीं आ रहा कि भाई आप क्यों चाहते हो कि जेल के अंदर जो कुकर्म चल रहा है वो दुनिया के सामने नहीं आए। इसे आम आदमी पार्टी का जो सबसे बड़ा तानाशाह है Arvind Kejriwal, ये तो यही कहता था वीडियो रिकॉर्ड कर लिया करो, हम एक्शन लेंगे। वीडियो आ गया, कोई एक्शन नहीं हुआ। लेकिन मंशा क्या थी कि भाई जो वीडियो क्लिप मीडिया में चल रहा है उसको भाई लोअर कोर्ट में इस तरह के फैसले नहीं होते। इनको समझ में आ गया कि वहां फजीयत भी होगी, खबर भी बनेगी और कोई फैसला इनके फेवर में नहीं आएगा, तो इन्होंने हाई कोर्ट का रुख किया है कि ताकि मीडिया के ऊपर बैन लगा दिया जाए। अरे भाई, सच को छुपाना इतना आसान काम है? मीडिया को बैन कर दोगे, सोशल मीडिया को कैसे रोकोगे? आप सच्चाई को छुपाना चाहते हो। ये कट्टर ईमानदार और खुद को भगत सिंह की औलाद कहने वाले लोग सच से इतना डर गए कि सच को दबाना छिपाना चाहते हैं। परेशानी क्या है? परेशानी यह है कि अभी तो सिर्फ दो कांड का आया है, और भी बहुत सारे कांड हुए हैं, और भी बहुत सारा चीज है वहां पे जिसका वीडियो है। और कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि भाई उनकी पत्नी भी इस सेल के अंदर गई, वो सब वीडियो बाहर आएगा, मुंह दिखाने लायक नहीं बचेंगे। फिर कहां से आप डिफेंड कर पाएंगे? एक तो बाहर का खाना मंगवा रहे हो, एक रेपिस्ट से मसाज करवा रहे हो, पत्नी भी आकर के सेल के अंदर गपशप करते हुए नजर आ जाए, तो इसका मतलब है कि खुल्लम खुल्ला आपने एक नियम कानून को ताक पर रख दिया, तो फिर डिफेंड करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो ये दूसरी इसको कवायद मैं बता रहा हूं, ये राजनीति का नटवर लाल है केजरीवाल। ये सच छुपाने में मास्टर है। चूंकि अभी ये रंगे हाथ पकड़े जा रहे हैं, तब इन्होंने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है कि my Lord किसी तरीके से बख्श दो, ये जो मीडिया में आ जा रहा है सब कुछ वो हमारे लिए ठीक नहीं है। दो दो जगह चुनाव है, Gujarat में भी है, एमसीडी के भी चुनाव है, हम तो कहीं का नहीं रहेंगे। तो ये जो सत्यवादी बनने का नाटक केजरीवाल करता है, वो इनके इन कारनामों से पूरी तरीके से एक्सपोज हो गया है।
जी, यानी कि अब सत्येंद्र जैन जितनी भी सफाई दे ले, किसी भी कोर्ट का दरवाजा खटखटा ले, उनकी मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं, क्योंकि सच छिपने वाला नहीं है। आगे बढ़ते हैं। आज फिर संजय राउत की ओर से एक बयान आया है। उन्होंने कहा है कि अगर चुनाव आयोग तटस्थ होता तो शिवसेना का नाम और उनका चुनाव चिन्ह छिनता नहीं। देश की सभी संस्थाएं दबाव में काम कर रही हैं। आज मीडिया से बात करते हुए संजय राउत ने यह बयान दिया है। डॉक्टर साहब, अब तो संजय राउत ने इलेक्शन कमीशन को भी बायस्ड बता दिया है।
देखिए, ये इनका काम ही है सबको बाइस बता देना। ये केजरीवाल का फोटोकॉपी बनते जा रहा है। दिक्कत क्या है, अभी जेल की हवा खा के आए हैं। जब ये जेल नहीं गए थे तो कहते भाई ईडी सीबीआई सब इशारे पे काम कर रही है। भाई कोर्ट में तो आपको बरी नहीं की, आप इतने दिन तक जेल में रहे, क्यों रहे? अपनी करतूतों की वजह से रहे। अब बाहर आकर के वो एक सुप्रीम कोर्ट में बहस चल रही है कि भाई अपॉइंटमेंट कैसे हो रहा नहीं हो रहा, बस लगे हाथ आपने कह दिया कि अगर इलेक्शन कमीशन दबाव में नहीं होती, इलेक्शन कमीशन न्यूट्रल होती, तो ये उद्धव ठाकरे के पास से शिवसेना का नाम और चुनाव चिन्ह नहीं छिनता। अरे भाई, किसे बेवकूफ बना रहे हो आप? आपके पास ज्यादा विधायक हैं या एकनाथ के पास है? एकनाथ शिंदे के पास ज्यादा विधायक हैं। आपके पास ज्यादा सांसद हैं या एकनाथ शिंदे के पास ज्यादा सांसद हैं? एकनाथ शिंदे के पास ज्यादा सांसद हैं। देश भर में जो शिवसेना की जो यूनिट थी उसमें ज्यादा समर्थन किसके पास है? एकनाथ शिंदे के पास या उद्धव ठाकरे के पास? एकनाथ शिंदे के पास। तो ये तो कोई तटस्थ क्या, कोई भी व्यक्ति, कोई बच्चा भी होगा, उससे ये कहा जाएगा कि कौन ओरिजिनल कौन नकली, किसके पास समर्थन किसके पास समर्थन नहीं, तो फैसला हो जाएगा। वो तो शुक्र मनाओ कि जो शिवसेना नाम और सिंबल वो एकनाथ शिंदे के पास नहीं गया। अदरवाइज ओरिजिनली अगर इलेक्शन कमीशन कोई दबाव में नहीं होता, तटस्थ होता, तो ये सब कुछ एकनाथ शिंदे के पास होता। तो संजय राउत को इलेक्शन कमीशन का क्रिटिसिज्म नहीं बल्कि धन्यवाद देना चाहिए कि कम से कम वो चुनाव चिन्ह और नाम इलेक्शन कमीशन ने फ्रीज कर दिया है।
जी, आगे बढ़ते हैं और नजर डालते हैं आज की आखिरी बड़ी खबर पर। दिल्ली की ऐतिहासिक Jama Masjid ने लड़कियों की एंट्री बैन कर दी है। Jama Masjid के तीनों entry gates पर एक notice board लगा दिया गया है, जिसमें लिखा गया है कि Jama Masjid में लड़की या लड़कियों का अकेले दाखिला मना है। Jama Masjid के शाही इमाम ने कहा है कि नमाज पढ़ने के लिए आने वाली महिलाओं को नहीं रोका जाएगा।
उन्होंने कहा कि ऐसी शिकायतें आ रही थी कि लड़कियां अपने प्रेमी के साथ मस्जिद में आती हैं, इसलिए ऐसी लड़कियों की एंट्री बैन कर दी गई है। वहीं दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने Jama Masjid में महिलाओं की एंट्री रोके जाने को गलत करार दिया है। डॉक्टर साहब, Jama Masjid में लड़कियों की एंट्री बैन कर दी है, ऐसे में स्वाति मालीवाल का बीच में इंटरफेयर होता है, कैसे देखते हैं?
देखिए, कोई बैन कहाँ है? बैन लगने के बाद वो पोस्टर भी और सारे रिपोर्टर, लड़कियां रिपोर्टर वहां गई हुई हैं, जो वीडियो नज़र आ रहा है, लड़कियां वहां मौजूद है। मुझे तो उसमें दाल में कुछ काला नज़र आ रहा है। और जब हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये खबर आई कि भाई ये बैन हटा लिया गया है। क्यों हटा लिया गया? क्योंकि एलजी साहब का फ़ोन गया। अब एलजी साहब का फ़ोन जाता है तो ये बैन हट जाता है, तो मतलब ये है किसी और का फ़ोन गया होगा तब ये बैन लगाया गया होगा। इसका धर्म से और वहाँ पे जो परिस्थिति है उससे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि अगर फ़ोन पे ही सब कुछ फैसला हो रहा है तो ये Jama Masjid के इमाम बुखारी को बताना चाहिए कि भाई साहब ये बताओ कि ये जो अचानक से आपने ये फैसला लिया, किसके कहने पे लिया? केजरीवाल के कहने पे कि इलेक्शन का कोई मसला उठ जाए, स्वाति मालीवाल आपको नोटिस दे दे, उस नोटिस को फाड़ के फेंक देना, हम Gujarat में कह देंगे कि भाई हम तो प्रो हिंदू हो गए, देखिए हमने तो नोट के ऊपर गणेश और लक्ष्मी जी की तस्वीर मांगी, हम तो कन्हैया के अवतार हैं, जन्माष्टमी के दिन हमारा जन्म हुआ था, हम तो कट्टर हनुमान जी के भक्त हैं, और अब Jama Masjid में जिस तरह का फैसला हुआ उसका भी विरोध कर रहे हैं। स्वाति मालीवाल ने उसको नोटिस भेज दिया और मुझे लगता है कि इसकी खबर बीजेपी को पड़ गई होगी। एलजी साहब ने फोन किया कि बताओ भाई क्यों डाला है, क्या किया है। पूरा पूरा खेल जो है वो राजनीति का था, राजनीति से प्रेरित होकर ये नोटिस डाला गया और राजनीति से प्रेरित होकर इस नोटिस को वापस लिया गया। यही इसकी कहानी है।
जी, यानी अचानक से मस्जिद के बाहर नोटिस लगाना और फिर अचानक से इस पर स्वाति मालीवाल की ओर से एक्शन अपने आप में आपकी राजनीति का पर्दाफाश करता है। बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए डॉक्टर मनीष।
धन्यवाद।
ऐसे ही हर खबर से अपडेट रहने के लिए और एनालिटिकल खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप Capital TV पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें।